दोस्तों यह सकती कपूर का घर और उनकी बेटी स्रद्धा कपूर का घर यह घर मुंबई के जुहू इलाके में इस्तित है इस घर की कीमत लगबग 30 करोड रूपे है और इस घर का नाम पाम बीच है हेलो गाइस वेलकम बैक तूद चैनल तो कैसे है आप लोग वापस से एक ने वीडियो में आप सभी का स्वागत है फिलाल इस वक्त हुए में मुंबई जुहू पे देख सकते हूँ आप लोग घुमने आये थे अभी यहां से मैं जाने वाला हूँ स्रद्धा कपूर का घर द बताओंगा तो आप लोग वीडियो के लाश्ट तक बने रहा है आज की इस वीडियो में हम स्रद्धाकपूर का घर दिखाने वाले हैं तो बस बने रहा है वीडियो के लाश्ट देख सकते हो अभी मैं हूं जुहू पर और करीब दो तिन बज रहा है और इधर दोस्तों के सा स्रद्धाकपूर जी के घर पर तो गाइस देख सकते हो यहां पर अभी तीन बज रहा है और तीन बजाए करीब में हम इतनी पब्लिक है जूपे और यहीं से थोड़ा दूर आगे चलेंगे तो सामने वोला जो घर दीक रहा है नो वह है अच्छे कुमारा उडितिक जी का अगार और जैस्ट इसके बगल से जो गली अंदर जाता है इसकोंड टेंपल के तरह वाला गली पकड़के जाएंगे तो हम आप सभी को सनी देवलकागर दिखाएंगे और स्रद्धाकपूर का अगर दिखाएंगे और दिभ्या भारती और सिलफा सेटी जी क्या यह पकड़के हम जाते हैं तो यह वाला गली डाइरेक्ट इसकोंड टेंपल चला जाएगा और यहाई से थोड़ी दूरी पर है स्रद्धाकपूर का घर सिलफा सेटी का घर और सनी देवलसर का घर और और रहा सामने अच्छे कुमार जी क्यागा तो चलो दिखाता हूँ आप स अब इनको सबी को स्रद्धाकपूर का नोच गाए आफ सब्सक्रागों परहा तो अगर जैख सक्छे का घर और देख सकते हो हैं और पूश्त आप सभी को बता दू कि स्रधाकपूर सक्तिकपूर की बेटी है स्रधाकपूर का जन्व तीन मार्च 1987 को मुंबई में हुआ था देख सकते हो यह इनका स्रधाकपूर के घर का में गेट का उम्र अभिलाग भग 30 वर्स हो चुका है अब सभी को बता दू कि स्रधाकपूर के पीता सक्तिकपूर बालीबूट के मसहूर अभिनेताओं में से एक है इनका कोई जोट नहीं है बालीबूट में और नीक जश्ट बगल में सिलपा सेटी और राज कुंत्रा रहते हैं और जश्ट इनके घर के सामने दिब्या भारती क के साथ रहती हैं देख सकते हो यह घर मुंबई के जुभू इलाके में इस्तित है और इसी गली में सनी देवल का इस्टूडियो भी है और जैस्टिन के बगल में यह वाला जो घर आप लोग देख रहे हो इस घर में दिब्या भारती पहले रहा करती ही जो इस दुनिया में देख सकते हो यह वाला आप लुक्म के साथ देख सकते हो मैं जुम कर के आप सभी को दिखा रहा हूं अप सभी को बता दूं कि स्कूल सिछा दीशा 15 वश्तक मुंबई के जमनाबाई नर्सरी इस्कूल में होई ती उसके बाद वो मुंबई से अमेरिकाई स्कूल में चले गए जहां पर उनके इस्कूल के फ्रेंड और मित्र अभिनेत्री आशिया सेटी और अभिनेता टाइगर शरब थे आशिया सेटी ने टायम सफ इंडिया में दिये गए अपने इंटर्वी में बताया कि विए सभी प्रतियोगिता में वहां और यह रहा जो सामने वाला घर जो देख रहे हो आप लोग यह सिलपा सिट्टी और राज कुंद्रा जी का घर देख सकती हो किनारा घर का नाम है किनारा जो कि मुंबई के जो ही लाके में इस्टी थे देख सकती हो यह अफिए आपको मैं इधर दिखाए का है यह वाला है श्रद्धाक पूर्जी का हर और जो कि इनके घर के सामने यह वाला बंगलू एस बंगलू पे दिब्य लिखा भी यह झालारती का घर दिब्या भारती का गार जो कि बालीवोट के काफी जानीमानी एक्ट्रेस है और काभी लग्जेरी इनका गार है देख सकते हो चारोत्रप एक ग्रिणरी आपको दीख रहा होगा दिब्या भारती का इस दुनिया में तो नहीं है लेकिन जब वो इस दुनिया में थी तो इसी घर को उन्होंने पॉट्चेस किया था देख सकते हो तो बस आज की वीडियो में इतना आई तक आई जल्द मिलते हैं मुंबई के किसी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए जै भारत वंदे मात्रों